आप भी उधर देख सकते हो, उधर भी देख सकते हो कि पूरी तिरपाल उड़ी हुई है। अब उसको भी ठीक किया जाएगा, वो तिरपाल सामने उड़ी हुई है।
आप देख सकते हैं कि पूरे तरीके से तहस नहस हो चुका है। ऐसे कई टेंट हैं, कई किसानों के तंबू थे जो तूफान में उड़ गए, जो तूफान में बह गए, बारिश में लोग भीगते गए, किसान भीगते गए, लेकिन किसान अभी तक सड़कों पर है। दिल्ली
शायद उसके पीठ में काट लिया हो कभी, ऐसा भी तो हो सकता है। है अंबानी ने अदानी ने उसे प्यार किया हो, कोई हमारा किसान थप्पड़ मारे आया हो, इस, ऐसा भी तो हो सकता है। जब तक तीनों काले बिल वापस नहीं होंगे, जब तक तो हम यहाँ से हट नहीं सकते हैं। चाहे कितना भी तूफान आए, चाहे ओले पड़े, चाहे पत्थर पड़े, कुछ भी हो जाए।
नमस्कार, इस वक्त हम खड़े हैं गाजीपुर बॉर्डर पर, जहां किसानों का आंदोलन को शुरू हुए और अब बीता जा रहा है, छः महीने होते जा रहे हैं। पिछले छः महीनों से किसान आंदोलन लगातार चल रहा है। किसानों की जो लड़ाई है, जो सरकार के प्रति गुस्सा है और जो तीन कृषि कानून के खिलाफ में यहाँ पर जो किसान बैठे हुए हैं, उनकी लड़ाई अभी भी जारी है। आपको बता दें कि सर्दियों में शुरू हुआ किसान आंदोलन ने गर्मियों का सामना भी किया, सर्दियों को भी झेला और अब किसान तूफान को भी झेल रहे हैं। तूफान और बारिश की मार भी अब किसानों पर पड़ रही है। आपको बता दें कि बीते दिन जो तूफान और बारिश आई थी, उससे किसानों के जो तंबू हैं, जो टेंट उन्होंने रहने का इंतज़ाम किया है, उसको भारी नुकसान पहुंचा। तब एक तरीके से कह सकते हैं कि किसान आंदोलन में तूफान के कारण जो उनके रहने का इंतज़ाम था, जो उन्होंने यहाँ पर अपनी लड़ाई को मजबूत करने के लिए जो इंतज़ाम किया हुआ था, वो एक तरीके से पूरी तरीके से तहस नहस हो गया और किसानों के जो का काफ़ी नुकसान हुआ। ना केवल तंबू का नुकसान हुआ, तंबू गिर गए, टेंट उड़ गए, जो बल्लियाँ जिन्होंने लगाई थी वो उड़े, बल्कि किसानों की जो लंगर की सामग्री है उसको भी काफ़ी नुकसान पहुंचा, जो खाने पीने का सामान था। हम आपको तस्वीरें दिखा देते हैं कि गाजीपुर बॉर्डर की ये तस्वीरें हैं और जहां नुकसान हुआ था, बारिश अभी जो बीते दिन बारिश आई थी यहाँ पे नुकसान हुआ, लेकिन हालांकि अभी दो तीन दिन के अंदर वापस से किसानों ने खुद अपने जो तंबू थे उसको रिपेयर कर लिया, वापस से रहने की जगह बना ली है। हम आपको तस्वीरें दिखा देते हैं कि क्या-क्या नुकसान बारिश के चलते पीछे हुआ है। तस्वीरों में हम आपको दिखाएंगे, साथ ही कुछ लोगों से बात भी करेंगे कि आखिर ये आंदोलन कहाँ जा रहा है। अगर बारिश आती है, तूफान आता है, तो क्या लोग यहाँ पर रहेंगे या लोग वापस से जाएंगे, क्या होता है ये देखना, देखेंगे हम लोग। किसान नेता किसान नेता राकेश टिकैत से जी से भी बात हुई थी, उन्होंने बताया कि वो डटे रहेंगे, बारिश आई, तूफान आया, सर्दी थी, गर्मी थी, लेकिन वो डटे रहे। उन्होंने वापस से तंबू गाड़ा, वापस से किसान भाइयों की मदद से खुद अपने रहने का इंतज़ाम किया। उनका साफ कहना है कि वो डटे रहेंगे, इसी तरीके से काम करते रहेंगे। हम आगे चलते हैं और आपको तस्वीरें दिखाते हैं।
देख सकते हैं कि ये पूरा जो तस्वीर नज़ारा है गाजीपुर बॉर्डर का, ये वही तंबू है जो अभी कुछ दिन पहले बारिश और तूफान के चलते तहस हो गए थे, ख़राब हो गए थे। आपने आपको बताया कि बीते दिनों जो तूफान और बारिश आई उससे किसान आंदोलन में काफ़ी प्रभाव पड़ा, उनके जो तंबू थे वो उड़ गए, लोगों को काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। अब वापस से कुछ लोग जो किसान यहीं पर थे वो किसान अब मिलकर अपने तंबू को, अपने टेंट को वापस से जमा रहे हैं ताकि रहने को सुविधा उनको वापस से मिल सके। क्या क्या हुआ और क्या सब जो परेशानियां तो हुआ आई?
जो उस दिन रात में आंधी आई थी ना, हाँ जी, जो उस दिन रात में आंधी आई थी ना, तो पहले तो आंधी आई बहुत ज़्यादा, तो ये ऊपर से सारे तिरपाल वगैरह हमारे सब उड़ गए ऊपर से। आप भी उधर देख सकते हो, उधर भी देख सकते हो कि पूरी तिरपाल उड़ी हुई है। अब उसको भी ठीक किया जाएगा, अब वो तिरपाल सामने उड़ी हुई है। तो ये हमारे तंबू सब उड़ गए थे, तो पूरी रात हम भींगते रहे यहाँ पर, सारे कंबल हमारे कपड़े सब भींग गए और पूरी रात हम लोग भी भींगते रहे। अब हम धीरे धीरे इनको सबको फिर से ठीक कर रहे हैं, डबल तिरपाल डाल रहे हैं और बांस अधिक ज़्यादा लगा रहे हैं, घने करके बांस लगा रहे हैं और तारों से रस्सियों से इसकी बंधाई कर रहे हैं। मतलब ऐसा कर रहे हैं कि यहाँ कितना भी तूफान आए ना उड़े, और फिर भी उड़ेगा तो फिर बनाएंगे और क्या करेंगे। नहीं, घर वापस क्यों जाएंगे? बिल्कुल जब तक तीनों काले बिल वापस नहीं होंगे जब तक तो हम यहाँ से हट नहीं सकते हैं। चाहे कितना भी तूफान आए, चाहे ओले पड़े, चाहे पत्थर पड़े, कुछ भी हो जाए, हम यहाँ से घर वापस नहीं जाएंगे। लड़ाई हम तो हम तो नहीं कह रहे कि आगे जाए, मगर हम तो दूसरे के पीछे है ना, वो कितनी आगे ले जाए मोदी जी। हमारी बात में पता नहीं, हमसे उसकी कोई पर्सनली दुश्मनी है कि जो दुनिया का किसान और मजदूरों से क्या दुश्मनी हो सकती है। हमने शायद उसके पीठ में काट लिया हो कभी, ऐसा भी तो हो सकता है। है अंबानी ने अदानी ने उसे प्यार किया हो, कोई हमारा किसान थप्पड़ मारे आया हो, इस, ऐसा भी तो हो सकता है। तो ये हमें पता नहीं उससे हमारी क्या दुश्मनी है। हम तो उससे विनती कर रहे हैं कि भाई हमारे जो खेती के जो तीनों कानून है वो वापस ले लो, और वो नहीं मान रहा है तो मानने वाले हम भी नहीं है, ये हमारा अटल है। तो अब ये है सामने, ये पूरे उखड़े पड़े हुए, तो इसमें क्या बच जाएगा? ये पूरा सब उखड़ गया था, तूफान तगड़ा था। तो हम लोग अब फिर से इसका बना रहे हैं धीरे धीरे करके।
ना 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 ना, आज सुविधा ही हुई है, वैसे कुछ नहीं है। और जब भींग गए तो भींगे तो उससे कोई खराबी नहीं है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं। यहाँ कोई बीमार नहीं है, बिल्कुल सबका स्वास्थ्य ठीक है।
तस्वीरें आप देख रहे हैं कि किस तरीके से गाजीपुर बॉर्डर पर जो तंबू थे, जो टेंट लोगों ने लगाए हुए थे, वो उखड़ चुके हैं, पूरी तरीके से बर्बाद हो चुके हैं। तस्वीरें आप देखिए कि जो टेंट थे वो गायब ही हो चुके हैं और किस तरीके से किसानों को क्या-क्या मुश्किलें हुई होंगी जब तूफान और बारिश में किसान यहाँ मौजूद थे। आप देख सकते हैं कि पूरे तरीके से तहस नहस हो चुका है। ऐसे कई टेंट हैं, कई किसानों के तंबू थे जो तूफान में उड़ गए, जो तूफान में बह गए, बारिश में लोग भीगते गए, किसान भीगते गए, लेकिन किसान अभी तक सड़कों पर है, दिल्ली के अलग-अलग बॉर्डर पर है। और जब किसानों ने सर्दियों का सामना किया, गर्मियों को झेला और अब उनको तूफान और बारिश को अभी आ, मार उन पर पड़ रही है, तो देख सकते हैं आप कि किस तरीके से नुकसान हुआ होगा और किस जब वो बारिश और तूफान आया होगा तो किसानों पर क्या बीती होगी। पूरे गाजीपुर बॉर्डर पे लगभग पचासियों टेंट ऐसे थे जो उड़ चुके हैं, लेकिन अब दोबारा जब बारिश को हुए हुए चार पाँच दिन बीत चुके हैं, तूफान आए हुए, तो लोगों ने वापस से, उन्हीं किसानों ने वापस से अपने तंबू अच्छी तरीके से, मजबूत तरीके से बनाने शुरू कर दिए। काफ़ी हद तक वापस तंबू बना दिया गया है, वापस अपना टेंट लगा दिया गया है, क्योंकि किसानों का अभी भी यही कहना है कि कृषि कानून वापस कराए बिना वो घर वापस नहीं जाएंगे, सरकार को उनके आगे झुकना ही होगा। और इसी को देखते हुए आप देख सकते हैं कि गाजीपुर बॉर्डर का हर एक टेंट का रूप बदल चुका है। गाजीपुर बॉर्डर पे काफ़ी मजबूत तरीके से टेंट लग चुके हैं और लोग यहाँ पर हैं। किसान नेता खुद राकेश टिकैत यहाँ पर मौजूद रहते हैं। जो पर जो कुछ दिन पहले तूफान और बारिश आई तब भी राकेश टिकैत यहाँ पर थे और उन्होंने ये कहा था कि ऐसे तूफानों को हम झेल लेंगे, बारिश को भी झेल लेंगे, हम दोबारा मिलकर टेंट लगाएंगे, हम दोबारा वापस से अपना रहने का इंतज़ाम करेंगे और इस बारिश और तूफान से हम लड़ेंगे, लेकिन हम घर वापस नहीं जाएंगे कृषि कानून को वापस कराए बिना।